खमा गणी राम राम सा, स्वागत है आप ट्रैवलिंग 360 में। मैं आपको बता दूं कि आज हम निकल चुके हैं होटल से और अब बाई फ्लाइट जो है हम jammukashmir से होते हुए Srinagar जाएंगे और उसके बाद आगे की जो अमरनाथ की यात्रा है वो तय करेंगे। तो हम नौ जने जो है वो निकल चुके हैं और airport जो है वो पहुंच चुके हैं और अब airport में जो है हम चेक इन करेंगे और हमारा जो सामान है, जो लगेज है, वो सारा जो है हम चेक करवाएंगे। और देखिए यहाँ पर एक भाई साहब है, वो लगेज लेकर जो है हमारे साथ जो है उस काउंटर तक चलेंगे। पर उससे पहले बता दूं कि हमारा जो मित्र दिनेश है वो यहाँ से टिकट ले रहा है। देखिए ये टिकट जो है इस मशीन द्वारा ली जाती है और इससे टिकट जो है वो लेकर उसके बाद जो है हम airport के अंदर एंटर करेंगे। तो देखिए ये गेट नंबर थ्री है जहाँ से हम एंटर कर रहे हैं। और बता दूं कि ये देखिए ये अंदर की तस्वीर है, हमने एंटर किया है airport के अंदर। पर चेकिंग होने के बाद जो है अंदर जो उसके बाद का जो हिस्सा है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और ये देखिए ये हमारे नौ जनों की टिकट है और यहाँ पर हमारा सारा सामान जो है वो तोल कर उसके बाद जो है आगे फ्लाइट में जाएगा। तो बता दूं लगेज में करीब पंद्रह किलो होना चाहिए और हैंड बैग जो पीछे बैग बनाते हैं अपन उसमें करीब सात किलो जो है एक व्यक्ति जो है ले जा सकता है। पर उससे पहले देखिए यहाँ पर जो है हमने सामान चेक करवा लिया है और अब हम सब मिलकर जो है फ्लाइट की ओर बढ़ चुके हैं। और आगे फ्लाइट की जो तस्वीर है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा और हम Srinagar पहुंचेंगे वहां तक की सारी जो यात्रा है वो मैं दिखाऊंगा। और देखिए यहाँ पर लाइन है और यहाँ पर पूरी चैकिंग हो रही है, उसके बाद टिकट चैकिंग। और देखिए ये इंडिगो की जो बसें हैं वो हमें लेने आ चुकी है और अब हम इसमें यात्रा करेंगे। उससे पहले चैकिंग हो रही है, देखिए ये भाई साहब चैकिंग कर रहे हैं। और अब ये देखिए ये बस जो है लग चुकी थी, मैंने आपको पहले दिखाई थी। और अब इस बस में सवार होकर हम जो है एरोप्लेन जो है, जो हमारा प्लेन है जो Srinagar के लिए हमें लेकर जाएगा, उसमें हम सवार होंगे। और देखिए यहाँ पर कई प्लान जो है वो खड़े हैं। तो देखिए कितने प्लेन जो है वो यहाँ पर खड़े हैं, हवाई जहाज है, जेट प्लेन है और अन्य ऐसे कई जो है हेलीकॉप्टर वगैरह वो है। और ये देखिए ये बस जो है हम सभी सवारियों को लेकर, बता दूं कि इस बस में करीब हम चालीस से अधिक सवारियां जो है वो है, सभी जने खड़े हैं, कुछ लोग बैठे हैं। तो देखिए यहाँ से जो है ये सवारियाँ जो है इनको जो एरोप्लेन है वहाँ तक ये जो बस है वो ड्रॉप करेगी और उसके बाद जो है उस एरोप्लेन में जो है हम लोग सवार होंगे। और देखिए ये सामने जो नज़र आ रहा है ये एरोप्लेन जो है ये हमारा है जो हमें यहाँ से Delhi से Srinagar के लिए जाएगा, लेकर जाएगा। और बता दूं कि Delhi के इस airport का नाम जो है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल airport है। और ये बाई रोड देखिए हम किस प्रकार से एरोप्लेन के पास पहुंच चुके हैं। और देखिए अब मैं आगे की जो तस्वीर है, अंदर की जो तस्वीर है वो भी आपको दिखाऊंगा। पर उससे पहले देखिए यहाँ पर कितने सारे प्लेन खड़े हैं, एयर इंडिया के हैं, इंडिगो के हैं और अन्य ऐसे कई प्लान जो है वो यहाँ पर एनी टाइम खड़े रहते हैं और यहाँ से उड़ान भरते रहते हैं। जयपुर, जोधपुर और अन्य जहाँ पर भी आपको जाना है तो सारे हवाई मार्ग जो है वो यहाँ से लगते हैं और यहाँ से सारे हवाई मार्ग जो है वो है। और ये देखिए ये एरोप्लेन के अंदर हम पहुँच चुके हैं और उससे पहले जो है एरोप्लेन में जो है ऑक्सीजन जो है वो छोड़ी जा रही है ताकि जब हवाई में होंगे तो किसी को ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो कमी महसूस ना हो। और देखिए ये हमारा एरोप्लेन जो है वो उड़ चुका है और अब हम Srinagar की ओर बढ़ चुके हैं। तो आगे की तस्वीर में हम दिखाएंगे किस प्रकार से हम बादलों को, बादलों के बीच है। और देखिए यहाँ पर एक मैडम है जो यहाँ पर ये निर्देशित कर रही है कि एग्जिट गेट है, यदि आपातकालीन स्थिति हो जाती है तो किस प्रकार से हमें उसके नीचे जो किट बैग है वो किट बैग मैं आपको दिखाऊंगा। पर उससे पहले देखिए ये आगे किट बैग रखा हुआ है, उसमें मैं दिखा दूं यहाँ पर सारा दिया गया है कि जो वो नीचे किट बैग जो सीट के नीचे दिया गया है उसे हम कैसे उपयोग में लेंगे। तो उससे पहले ये तस्वीर देखिए कि इसके अंदर एक पॉकेट है, वो पॉकेट जो है जो अपन पॉपकॉर्न खाते हैं उस प्रकार का पॉकेट है, पर इसमें जो है यदि किसी के एरोप्लेन जब उड़ान भरता है या लैंडिंग करता है, उस समय यदि किसी के वोमिटिंग या उल्टी होने लगती है तो इस पॉकेट में वो कर सकता है। और उसके अलावा एक जो ये निर्देशित कार्ड जो है वो है, इसके अंदर बताया गया है जो वो किट है वो किस प्रकार से यदि आपातकालीन स्थिति हो जाती है तो हमें किस प्रकार से उसमें हवा भरनी है और हमें जो है एयर जो ये एरोप्लेन है उससे नीचे कूदना है या अन्य जगह जो है कूदना है। ये देखिए सारे जो है निर्देश दिए गए हैं। और ये देखिए ये एक टेबल होती है जो आगे वाली सीट होती है उसके बैक साइड लगी होती है, जिस पर अपन कुछ रख कर खा सकते हैं। यदि चाय वगैरह है, पानी वगैरह है, वो हम रख कर जो है उपयोग में ले सकते हैं। और देखिए हम किस प्रकार से बादलों के बीच है, तो सारी तस्वीरें जो है हम आपको दिखाएंगे। और उसके बाद कल जब हम बाबा बर्फानी की जो तस्वीरें हैं वो भी आपको दिखाएंगे, क्योंकि जब हम जो पैदल यात्रा है वो तीन दिन की बताई जा रही है और तीन दिन जब हम यात्रा करेंगे तो अलग अलग वीडियो जो है वो हम आपको दिखाएंगे। पर उससे पहले ये बादलों जो हमारा एरोप्लेन जो है वो किस प्रकार से उड़ान भर रहा है, देखिए ये तस्वीरें जो है ये Delhi airport की है, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल airport. और देखिए नीचे कितने दिल्ली के छोटे छोटे मकान नजर आ रहे हैं, जैसे कोई डेमो पीस रखा हुआ। और उसके बाद देखिए ये बादलों को चीरता हुआ जो एरोप्लेन है वो निकल रहा है और बादलों के ऊपर जो है हमारा एरोप्लेन उड़ रहा है। हालांकि एरोप्लेन बादलों के ऊपर ही उड़ता है, हमारा या हो चाहे तुम्हारा हो, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। और ये वो किट है जो मैंने आपको बताया था कि इसको लेकर यदि आपातकालीन स्थिति हो तो इसे लेकर कूदना पड़ता है। ये इसके अंदर होता है, देखिए ये येलो कलर का है, इसे पहनना पड़ता है और इसमें हवा भरनी पड़ती है। और उसके बाद यदि आपातकालीन स्थिति होती है तो हमें जंप लगानी पड़ती है। और उसके बाद देखिए हम किस प्रकार से यहाँ से जो श्रीनगर का जो हवाई अड्डा है, ये देखिए ये नीचे की तस्वीरें जो है ये श्रीनगर की है। अब हमारा एरोप्लेन जो है वो करीब एक घंटे और कुछ मिनटों के बाद जो है हमें श्रीनगर के लिए लेकर आया है। और हम श्रीनगर के जो airport है वहाँ पर हमारा लैंडिंग हो रहा है। और ये लैंडिंग होने के बाद देखिए ये इंडिगो की जो है जो टोली कहते हैं वो आ चुकी है और उसकी सहायता से जो है हम श्रीनगर के हवाई अड्डे जो है वो पहुंच चुके हैं। और अब बाबा बर्फानी की आगे की यात्रा जो है वो हम आपको दिखाएंगे।